Good morning students. Welcome in my video lecture. Today in the class of BBA 5th semester of subject Fundamental of Computer, we will study about the search engines. Students, आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे सर्च इंजन्स क्या होते हैं। आपने नाम तो सुना होगा सर्च इंजन होते क्या हैं। बेसिकली इंटरनेट में इनका यूज़ होता है। सर्च इंजन जिसके माध्यम से हम कोई भी इंफॉर्मेशन को या पर्टिकुलर टॉपिक को या किसी भी डेटा को सर्च कर सकें, इंटरनेट की रिसोर्सेज को यूज़ कर सकें, that is known as search engines. आइए देखते हैं अपने टॉपिक के बारे में। Search engine refers to a huge database of internet resources. जो सर्च इंजन है वो इंटरनेट रिसोर्सेज के ह्यूज डेटाबेस को रेफर करते हैं, ठीक है। जैसे वेब पेजेस, वेब पेजेस मतलब वेबसाइट के जो पेजेस होते हैं, news groups, program, images etcetera. Okay, इन सारे चीज़ों का डेटाबेस हमारा इंटरनेट पर होता है। उसे यूज़ करने के लिए हम सर्च इंजन का यूज़ करते हैं, उसे व्यू करने के लिए, उसे एक्सेस करने के लिए। It helps to locate information on world wide web. और ये जो हैं सर्च इंजन वो हमारे लिए हेल्प करते हैं कि हम अपनी जो वर्ल्ड वाइड वेब यानी कि डब्लू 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 यानी किसी भी वेबसाइट को अगर हम सर्च करना चाहते हैं तो सर्च इंजन के माध्यम से या हेल्प से हम उन्हें सर्च करेंगे। User can search for any information by passing query in form of keywords और फ्रेज। ठीक है, यूजर किसी भी इंफॉर्मेशन को सर्च कर सकता है। कैसे? किसी भी कीवर्ड को या क्वेरी को पास करके या इनपुट देकर। मान लीजिए गूगल है, गूगल है, गूगल पे आपने कई बार बहुत सारी चीज़ें सर्च की होंगी। तो गूगल क्या है? एक सर्च इंजन है, उसमें एक ऑप्शन आता है, ठीक है, जहाँ टेक्स्ट के रूप में आप उसके बारे में लिख सकते हैं जो भी टॉपिक आपको सर्च करना है, तो क्वेरी पास कर सकते हैं। अब तो आप माइक के थ्रू, जैसे मोबाइल की बात हो रही तो माइक के थ्रू बोलकर भी गूगल पर सर्च कर सकते हैं जिस भी कीवर्ड या टॉपिक या सिचुएशन के बारे में या टॉपिक के बारे में आपको जानना है। और गूगल के पास जो भी डेटाबेस है उसके आधार पर वो आपको उसका रिप्लाई देगा, ठीक है। यानी कि जो भी आपने एक्सेस किया करना चाहिए, जो भी क्वेरी है आपकी, अगर मान लीजिए उसके बारे में आपने पूछा है तो गूगल के पास जो भी डेटाबेस में उससे रिलेटेड क्वेरी आंसर्स हैं वो आपको प्रोवाइड कराएगा। अगर आपके लिए वो यूज़फुल है तो आप उन्हें पढ़िए, ठीक है।
It then search for relevant information. फिर क्या होता है, जब हम कीवर्ड, कीवर्ड को या अपनी क्वेरी को पास कर देते हैं तो जो हमारा सर्च इंजन है वो क्या करता है, रिलेवेंट इन्फॉर्मेशन को सर्च करता है in the, in its database, यानी कि अपने डेटाबेस में, and return to the user, और रिटर्न यूज़र को रिटर्न कर देता है, जैसे मैंने अभी बताया था, ठीक है। ऐसे ये ड-, सर्च इंजन का काम होता है। मान लीजिए सर्च इंजन काम क्या, अगर हमने कोई क्वेरी सर्च इंजन से पूछी तो जो सर्च इंजन के डेटाबेस में उसके रिलेवेंट इन्फॉर्मेशन होगी वो क्या करेगा, वो उसे डिस्प्ले कर देगा, यूज़र उसे, यूज़र को रिटर्न कर देगा, ठीक है। सर्च इंजन कंपोनेंट्स की अगर हम बात करें तो generally there are three basic component of a search engine as listed below. तीन इसके कंपोनेंट हैं बेसिक कंपोनेंट, जैसे कि web crawler, web crawler, database, search interfaces. Web crawler की बात अगर हम करें तो ये होता क्या है, it is also known as spider और बोट्स। इसे हम स्पाइडर और बोट्स के नाम से भी जानते हैं। It is a software component that traverse the web to gather information. ये एक सॉफ्टवेयर कंपोनेंट है, इसका काम होता है कि जो वेब जो है इंफॉर्मेशन गैदर करता है उसे ट्रेवर्स करने का काम, ठीक है, उसे ट्रेवर्स करने का काम वेब क्रॉलर का होता है। जो भी मान लीजिए हमने कोई क्वेरी दी, उसके बाद इंटरनेट क्या करेगा, उससे रिलेवेंट जो इन्फॉर्मेशन है उसे क्या करेगा, गैदर करेगा, ठीक है। तो उस इन्फॉर्मेशन को गैदर किया जाता है, तो उस इन्फॉर्मेशन को ट्रेवर्स करने का काम जो होता है वेब क्रॉलर का होता है, जिसे हम स्पाइडर और बोट्स भी कहते हैं। क्लियर। बात करते हैं डेटाबेस की। All the information on the web is stored in database. Web पर जितनी भी इंफॉर्मेशन होगी वो डेटाबेस में ही स्टोर होगी, ठीक। किसी भी वेबसाइट के बारे में या वेबसाइट की कोई इन्फॉर्मेशन, किसी टॉपिक के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन है, वो हमारी वेब पर ही होगी, यानी कि वेब पेज के थ्रू ही हमारे सर्च इंजन में डेटा स्टोर हो सकता है, ठीक है। It consist of huge web resources, ये ह्यूज वेब रिसोर्सेज को कंसिस्ट करता है। सर्च इंटरफेसेस के बारे में हम बात करते हैं। The this component is an interface between user and the database. जो सर्च इंटरफेस है वो क्या है, इंटरफेस है बिटवीन यूजर एंड डेटाबेस, यानी जो यूजर है और इस डेटाबेस के बीच में इंटरफेस क्या है, सर्च इंटरफेस। इसका मतलब है ये ऐसा प्रोसेस है कि यूजर सर्च इंटरफेस का यूज़ करेगा सर्च करने के लिए, तो फिर सर्च इंटरफेस क्या करेगा, डेटाबेस में से उस रिलेवेंट इन्फॉर्मेशन को शो करेगा, डिस्प्ले करेगा यूजर के लिए, ठीक है। तो हम कह सकते हैं जो सर्च इंटरफेस है वो क्या है, इंटर सर्च इंटरफेस क्या है, पार्ट है कहाँ का, यूज़र और डेटाबेस के बीच का। It helps the user to search through the database, और डेटाबेस के थ्रू सर्च करने में ये यूज़र की हेल्प करता है। तो ये तीन कंपोनेंट थे सर्च इंजन के। अब बात करते हैं आगे सर्च इंजन वर्किंग के बारे में। सर्च इंजन कैसे काम करते हैं। सर्च इंजन वैसे आपने देखे भी होंगे, बहुत से आप जानते भी होंगे, जैसे गूगल है, ओपेरा मिनी है, मोजिला फायरफॉक्स है, इंटरनेट एक्सप्लोरर है, ठीक है। तो ये क्या है, हमारे सर्च इंजन है। सर्च इंजन के थ्रू आप भी, जैसे आजकल तो पॉपुलर गूगल ही है, गूगल होगा या मोजिला होगा, फायरफॉक्स, लेकिन गूगल सबसे ज़्यादा पॉपुलर है क्योंकि उसका डेटाबेस बहुत ही लार्ज है, ठीक है। इजीली आपको मतलब एक पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में या पर्टिकुलर प्रॉब्लम के बारे में आपको बहुत सारा रिलेवेंट इन्फॉर्मेशन मिल जाती है उसके सॉल्यूशन के बारे में, ठीक है। सर्च इंजन वर्किंग की बात करते हैं। सबसे पहले web crawler, database and search interface are the major component in search engine. Web crawler, database और जो सर्च इंटरफेस है वो क्या है, मेजर कंपोनेंट है किसी भी सर्च इंजन के। That actually makes search engine to work. Search engines make use to Boolean expressions and or not to restrict and widen the result of a search. Following are the step that are performed by the search engine. ठीक है, इनका कहने का मतलब ये है, सर्च इंजन एक्चुअली क्या करता है कि जो भी क्वेरी हमने की वो क्या ही इंफॉर्मेशन जो हमारी हमने सर्च की है वो हमारी बुलियन एक्सप्रेशन के थ्रू सर्च इंजन में जाएगी और उसके बाद उसका रिजल्ट जो भी है वो सर्च होगा, ठीक है। तो इसके कुछ स्टेप्स हैं कि कैसे हम सर्च करते हैं उसके बारे में देखते हैं। सबसे पहले क्या करेगा, search engine looks for the keywords in the index for pre defined database. तो जैसे मान लीजिए कीवर्ड क्या है यहाँ पर, कोई भी टॉपिक या इंफॉर्मेशन, ठीक है। सर्च इंजन क्या करेगा, देखेगा कि हमारा कीवर्ड क्या है, यानी कि जो यूज़र है वो क्या सर्च करना चाहता है, वो कहलाता है कीवर्ड, ठीक है। यूज़र क्या सर्च करना चाहता है वो हमारा कीवर्ड हो गया। उसके बाद इंडेक्स में वो देखेगा कि यूज़र क्या सर्च करना चाहता है और फिर प्री डिफाइंड जो डेटाबेस है उसमें जाकर क्या करेगा, वेब सर्च के थ्रू उस कीवर्ड को सर्च करेगा उस डेटाबेस में, ठीक है। और then it then use software to search for the information in database. फिर ये सॉफ्टवेयर का यूज़ करेगा जिससे कि डेटाबेस में वो इंफॉर्मेशन को सर्च कर सके। This software component is known as web crawler, और इसे हम वेब क्रोलर कहते हैं, ठीक है। यानी कि वेब क्रोलर के थ्रू माध्यम से ही माध्यम से ही वो क्या करेगा, जो भी कीवर्ड है उसे डेटाबेस में सर्च करे, करेगा। उसके बाद once web crawler find the pages, जब वेब क्रोलर पे, पेजेस फाइंड कर लेगा उस पर्टिकुलर कीवर्ड के बारे में, then the search engine then show the relevant web pages as a result. फिर जो सर्च इंजन है वो क्या करेगा, जो भी इंफॉर्मेशन उसने सर्च की है वेब क्रोलर ने, वेब पेज सर्च किए हैं तो उन्हें शो कर देगा, रिलेवेंट जो भी वेब पेजेस हैं उन्हें एज ए रिजल्ट शो कर देगा उस कीवर्ड के लिए, ठीक है। These retrieved web pages generally include title of page, size of text, portion, first several sentences etcetera. तो ये जो है वेब पेज जनरली क्या करेंगे, पेज का टाइटल को इंक्लूड करेंगे, साइज ऑफ टेक्स्ट पोर्शन को इंक्लूड करेंगे और फर्स्ट सेवरल सेंटेंसेस को ये यूज करेंगे उसमें रिट्रीव करने के लिए वेब पेज को, ठीक है। User can link on any of the search result to open it. User क्या कर सकता है, किसी भी जो भी सर्च रिजल्ट हमारे पास आया उसे क्लिक करके ओपन कर सकता है। मान लीजिए गूगल की अगर हम बात करें तो गूगल में अगर मान लीजिए गूगल में इस तरीके का एक, एक बॉक्स होता है, ठीक है, उसमें टेक्स्ट के थ्रू हमें कोई सर्च कराना तो हमने मान लो यहाँ टाइप कर दिया education, education, education of BCA, ठीक है, बीसीए के एजुकेशन के बारे में पता करना है, बीसीए के बारे में पता करना है, तो उससे रिलेवेंट जो भी डेटा होगा हमारा, ठीक है, जितने भी वेब पेजेस होंगे वो वन बाई वन हमारे गूगल के द्वारा, ये गूगल है, ठीक है, गूगल के द्वारा हमें यहाँ मिल जाएंगे। फिर हम डायरेक्टली किसी पे क्लिक करके, किसी एक पर भी क्लिक करके हम उस पर्टिकुलर इन्फॉर्मेशन के बारे में या इसके बारे कीवर्ड की जो भी रिलेवेंट डेटा है उसके बारे में जान सकते हैं। ये काम होता है सर्च इंजन का। तो आज के इस लेक्चर में आपने देखा था सर्च इंजन के बारे में, सर्च इंजन क्या होते हैं, इसके ये ध्यान रखिएगा, इसमें तीन सर्च इंजन के वो होते हैं component, web crawler, database and search interface. तो वेब क्रॉलर और डेटाबेस, ठीक है, तो जो ये जो सर्च इंजन है वो क्या है, डेटाबेस और यूजर, यूजर एंड डेटाबेस के बीच का इंटरफेस है ये, ठीक है, इस पर डिपेंड होता है ये। क्लियर। तो ये था हमारा आज का topic search engine. Okay, thank you students.